विधानसभा चुनाव पर पड़ा ओमिक्रॉन का ग्रहण। ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जताई चिंता। प्रधानमंत्री मोदी से की यूपी में रैलियों पर रोक लगाने की अपील। हाईकोर्ट ने कहा, जान है तो जहान है। भारत में कोरोना की पहली और दूसरी लहर ने जो तबाही मचाई थी, उससे देश आज भी नहीं उबर पाया। कोरोना के बदलते वेरिएंट लगातार भारत की चिंताएँ बढ़ाते जा रहे हैं। ऐसे में कोरोना के नए वेरिएंट यानी कि ओमिक्रॉन के मामले भारत में तेज़ी से बढ़ने लगे हैं, जिसके चलते इलाहाबाद हाई कोर्ट भी चिंतित दिखाई दे रहा है। तभी तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने देश में होने वाले चुनाव को लेकर प्रधानमंत्री मोदी से बड़ी अपील की है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने corona virus और ओमिक्रॉन के बढ़ते हुए केसों को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से गुजारिश की है कि यूपी में रैलियों पर रोक लगनी चाहिए। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने कहा कि सरकार को यूपी विधानसभा चुनाव को भी कुछ समय टालने पर विचार करना चाहिए।
जी जी, उसमें कोर्ट ने एक ऑब्जर्वेशन और कर दिया है रिगार्डिंग इलेक्शन कि अगर ज़रूरत समझा तो महीने दो महीने के लिए इस इलेक्शन को आगे पोस्टपोन कर दिया जाए।
महीने इस तरीके का भी कोर्ट
ये कोर्ट की अपनी ऑब्जर्वेशन है, इस कोर्ट ने बेसिकली कोविड को ही देखते हुए किया है, क्योंकि अब जिस हिसाब से केसेस बढ़ रहे हैं तो कोर्ट ने कहा कि अगर इलेक्शन एक दो साल, एक दो महीने के लिए पोस्टपोन्ड हो जाए तो इसके लिए वो कोर्ट ने रिक्वेस्ट करी ऑन ये प्रधानमंत्री जी को।
रैलियों में जो भीड़ हो रही है तमाम दलों के, इस पर भी चिंता जाहिर की है कोर्ट ने।
हाँ, इस पर भी चिंता ज़ाहिर उन्होंने इसलिए की है कि रैलियों में भी फिर सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पाती है, तो इसलिए प्रधानमंत्री जी को भी उन्होंने रिक्वेस्ट करी है कि अगर उसमें भी कुछ हो सकता हो तो ठीक है, क्योंकि वैसे कोर्ट का ये मानना है कि किसी को भी असुविधा ना हो।
दरअसल जस्टिस शेखर कुमार यादव की एकल बेंच में जमानत याचिका पर सुनवाई चल रही थी। इस दौरान कोर्ट में भीड़ को देखते हुए जज ने प्रधानमंत्री मोदी से यह अपील की। हाई कोर्ट ने क्या कहा? जस्टिस शेखर कुमार यादव ने कहा कि इस न्यायालय के पास करीब 400 मुकदमे सूचीबद्ध हैं। इसी प्रकार से रोज मुकदमे सूचीबद्ध होते हैं। इस कारण से बड़ी संख्या में अधिवक्ता आते हैं। उनके बीच किसी भी प्रकार की सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होती। वे आपस में सटकर खड़े होते हैं, जबकि कोरोना के नई वेरिएंट ओमिक्रॉन के मरीज़ बढ़ते जा रहे हैं। साथ ही तीसरी लहर आने की संभावना है। हाईकोर्ट ने कहा कि दैनिक समाचार पत्र के अनुसार 24 घंटे में 6000 नए मामले मिले हैं। 318 लोगों की मौतें हुई। ये समस्या हर दिन बढ़ती जा रही है। इस महामारी को देखते हुए चीन, नीदरलैंड, आयरलैंड, जर्मनी, स्कॉटलैंड जैसे देशों ने पूर्ण या आंशिक लॉकडाउन लगा दिया है। ऐसी दशा में महानिबंधक उच्च न्यायालय इलाहाबाद से आग्रह है कि इस विकट स्थिति से निपटने के लिए नियम बनाएँ। कोर्ट ने कहा कि दूसरी लहर में हमने देखा कि लाखों लोग कोरोना संक्रमित हुए थे।
साथ ही लोगों की मौत भी हुई थी। कोर्ट ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी और चुनाव आयुक्त प्रदेश में चुनाव रैलियाँ व सभाओं पर रोक के लिए कड़े कदम उठाएँ। कोर्ट ने कहा कि राजनीतिक पार्टियों से कहा जाए कि वे चुनाव प्रचार टीवी और समाचार पत्रों के माध्यम से करें। कोर्ट ने कहा कि प्रधानमंत्री चुनाव टालने पर भी विचार करें, क्योंकि जान है तो जहान है। वैक्सीनेशन अभियान के लिए प्रधानमंत्री की तारीफ़। हालाँकि बेंच ने कोरोना वैक्सीनेशन अभियान के लिए प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ़ की। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री, जिन्होंने भारत जैसे विशाल जनसंख्या वाले देश में फ्री वैक्सीनेशन अभियान चलाया है, ये प्रशंसनीय है। कोर्ट इसकी प्रशंसा करती है। साथ ही कोर्ट ये भी अपील करती है कि स्थिति को देखते हुए कड़े कदम उठाते हुए rally सभाएँ और चुनाव को रोकने और टालने के बारे में विचार करे। आपको बता दें कि कोरोना काल में इससे पहले भी विधानसभा के चुनाव हुए हैं। अगस्त 2020 में हुए बिहार चुनाव और 21 में हुए पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु सहित पाँच राज्यों के चुनाव के वक्त भी कोरोना संक्रमण पीक पर था। इसके बावजूद चुनाव आयोग ने समय पर चुनाव कराए। इस दौरान चुनाव आयोग ने कोरोना गाइडलाइंस भी जारी की थी। इसमें रोड शो से लेकर मतदान तक के लिए नियम बनाए गए थे। हालाँकि इस चुनाव के दौरान कोरोना का ज़्यादा असर देखने को नहीं मिला था, लेकिन उत्तर प्रदेश, पंजाब समेत देश के पाँच राज्यों में फरवरी मार्च के महीने विधानसभा चुनाव होने हैं। इसी बीच देश भर में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले भी तेज़ी से बढ़ने लगे हैं। केंद्र सरकार ने राज्यों से बड़े आयोजकों पर रोक लगाने और नाइट कर्फ्यू जैसे कदम उठाने की सलाह दी है। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।